Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, हमारे सभी के मन में अभी यही सवाल उठ रहा है कि आखिर एमसीसी की all India quota, central university, AIIMS, JIPMER की counseling क्यों नहीं Start हो रही और ये कब तक Start होगी। तो इस वीडियो में हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं कि अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.com से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने state quota, all India quota, AYUSH, veterinary सबके बारे में जानकारी दी है। प्रीवियस ईयर की कट ऑफ भी दी गई है, जिससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है। अभी एमसीसी की counseling के बारे में बात करें तो प्रोसेस ये होता है कि एनटीए द्वारा रिजल्ट डिक्लेयर करने के बाद वो रिजल्ट का डाटा एमसीसी को प्रोवाइड करवाया जाता है और एमसीसी द्वारा उसी डाटा के अकॉर्डिंग counseling की जाती है। लेकिन एनटीए का रिजल्ट आने के बाद दो स्टूडेंट का मैटर अभी Supreme court में पेंडिंग था और उसका decision कल 12 नवंबर 21 को हुआ है। Supreme court ने decision में कहा है कि सॉरी बट नो, मतलब कि इन दोनों स्टूडेंट का re-exam कंडक्ट नहीं करवा सकते। तो ये अभी क्लियर हो चुका है कि उन दोनों स्टूडेंट का re-exam नहीं होगा और अभी एमसीसी की counseling Start हो जाएगी। सूत्रों के अकॉर्डिंग ये मंडे तक Start होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। शेड्यूल और seat मैट्रिक्स और अदर इंफॉर्मेशन चेक करने के लिए आप mcc.nic.in की वेबसाइट पर आपको विजिट करना है। यहाँ पर आपको यूजी medical counseling का टैब मिलेगा, इस पर क्लिक करने के बाद में counseling शेड्यूल, इंफॉर्मेशन बुलेटिन, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी। वैसे जैसे ही ये शेड्यूल जारी होगा मैं भी आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल के साथ में बने रहे। जैसे ही स्टेट की counseling होगी, स्टेट वाइज counseling Start होगी, तो आपको हर एक स्टेट की अपडेट यहाँ पर मिल जाएगी और एमसीसी की अपडेट भी हम आपको समय-समय पर प्रोवाइड करवाते रहेंगे। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।